दोस्तो आज का वीडियो शुरू करने के पहले एक incident बताता हूँ जो आज की वीडियो topics related ही है आज से 2 साल पहले मैं एक function में गया था जहाँ पे मुझे मेरे college का पुराना antique दोस्त मिला था तो फिर इतने सालों के बाद मिलने के बाद मैंने पूछा भाई क्या चल रहा है कैसे है हाल चाल मैंने उसे पूछ लिया तो भाई सब शुरू हो गए और अपने बारे में बड़ा चड़ा कर बोलने लगे computer engineering की है MNC में काम कर रहा हूं ऐसा है वैसा पाच मिनिट तो भैसा रुके नहीं तो फिर मैंने बोला यार इनकी लेनी चाहिए तो फिर मैंने बोला भई computer engineering कर लियो तो कुछ सवाल में पूछना चाहूंगा क्या पूछ सकता हूं तो उसने बोला बिल्कुल पूछो तो मैंने बोल अलफवेटिक ओडर में क्यों नहीं होती है अब जब मैंने ये सवाल पूछा तो बाइस साब का चाहरा ऐसा था कि दू-तीन मिनिर तो वह सब सोची रहते तो आपके साथ ऐसा नहीं हो जाए कि computer तो आपने सीख लिया computer में आपने बहुत कुछ उखाड लिया computer में बहुत सारी चीज़े आपने सीख ली और आपको यहीं नहीं पता कि keyboard की उपर जो keys होती है वह alphabatic order में क्यों नहीं होती ह तो ऐसी बहुत सारी keyboard के बारे में आपको जानकरी नहीं होगी क्योंकि keyboard की उपर होती है keys totally 104 और आपको इनके बारे में detail में जानना चाहिए यार यह मुझे कहना है rhyming कर दिया मैंने लेकिन आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ यह computer fundamental की सीरी चल रही है इसमें part 3 चल है हमारा और जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ keyboard की उपर की keys के बारे में detail जानकरी जो 104 keys होती है वो कौन कौन सी keys होती है कौन सी keys प्रेस करने के बाद क्या होगा basically यह सारी चीजों का जानकरी मैं detail में देने वाला हरे keys को मैं पकड़ पकड़ के बताने वाला हूँ यह तो मेरा बोलने का अंदाज है लेकिन detail में बताने आलो यह मैं कहना चाहता हूँ और alphabetic order में क्यों नहीं होती यह भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो अगर आप interested हो basically interested तो होंगे अगर आप नहीं जानती इन चीज़ों के बारे में तो interested वीडियो end तक देखिएगा सा मैं आप सबका सौगत करता हूँ कीबोर्ड के बारे में detail जानकारी लेते हैं लेट्स बिइंड तो दोस्तों जैसिक में इंट्रोपार्ट में आपसे का कि हम कीबोर्ड की उपर जितनी भी कीज उनकी detail में जानकारी लेने वाले और उनका practical इस्तमाल भी सीखने वाले हैं तो सबसे पहले मैं आपको कीबोर्ड की उपर जितनी भी कीज उनका पहले नाम बता देता हूँ मतलब यहाँ पे अलग-लग section की कीज है तो उनको पहले मैं explain कर देता हूँ सबसे पहले आपके सामने जो कीबोर्ड यहां पे दिखाई दे रहा है और उसमें जो टॉप रो में की इनका अलग-लग software में कैसे इस्तमाल करेंगे यह भी practically देखेंगे लेकिन इने function कीज बोला जाता है याद रखना है और उसके left में आपको एक की दिखाई दे रही है जो की ESC नाम से उसे escape की कहा जाता है तो इसका क्या use है मैं आपको बताऊंगा पहले इनका नाम याद रख याद रखिए इसमें number भी दिखाई दे रहे है आपको 12345 और आपको कुछ symbols या signs भी दिखाई दे रहे है जैसे exclamatory at the rate इने alphan numeric keys कहा जाता है कीज का नाम याद रखिए उसके बाद आपको नीचे जो keys दिखाई दे रहे है उसके left side में आपको टैब दिख रहा है caps lock shift control windows के key है फिर alt दो बार दिख रहा है control भी आपको दो बार दिख रहा है shift भी आपको दो बार दिख रहा है तो यह जो keys है इने special keys बोला जाता है जो की combination के तोर पे हम use करते है इनका क्या इस्तमाल है मैं आपको बताऊंगा special keys इनका नाम याद रखने आपको इस section को right उसके बाद ABCD वाली keys याने की alphabetic keys ABCD जो आपको दिख रहा है वो alphabetic keys है और यह ABCD format में नहीं है क्योंकि यह keyboard का qwerty format है qwerty उसके बाद आपको यहां पे right side में arrows दिखाए दे रहे है like up arrow down arrow left arrow और right arrow इने बोला जाता है arrow keys right तो यह arrow keys होती है या फिर इने navigation keys भी बोला जाता है इनका इस्त insert home page down delete end यह जो keys है उसके साथ print screen scroll lock और pause break यह जो keys है इने extra keys कहा जाता है इनका अलग-अलग इस्तमाल होता है practically combination के साथ भी इसका इस्तमाल हम सीखने वाले है तो वो भी practically देखेंगे और उसी के साथ right side में एक panel आपको दिखाए दे रहा है जिसमें आपको 0 to 9 number दिख रहे है उसके साथ multiplication वगरा का sign दिख रहा है तो यह है numeric keys जो कि आपको यहां पर numbers type करने के लिए help करता है keyboard की उपर तो इने numeric keys बोला जाता है तो मैंने keys की आपको जानकारी दी कौन से keys को क्या बोला जाता है standard keyboard में 104 keys रहती है अगर आप multimedia keyboard यूज कर रहे है तो आपको multimedia function यूज कर जाना है वीडियो को audio increase करना है audio decrease करना है video next करना है या backward करना है इसके लिए अलग-अलग keys रहती है वो multimedia keyboard के उपर available है जो कि screen के उपर आपको multimedia keyboard का example मैं आपको दिखा रहा हूँ तो हम standard keyboard के बारे में जान कर लेंगे जो कि offices में use होता है multimedia keyboard हम तभी करीते है जब हमें कभी multimedia ज़्यादा यूज करना रहता है video को आगे forward करना है या backward करना है इसके लिए फिला लम ने यह तो जान लिया कि कोन सी keys को क्या बोला जाता है function keys कहां पर होती है alphabatic keys किसे कहा जाता है alphanumeric किसे कहा जाता है numeric क्या है extra key है navigation key क्या है यह सारे keys के बारे में मैंने आपको जान करें दी अब इनका practical इस्तमाल शुरू करेंगे हम शुरू करेंगे top row से यानि हम escape button से सबसे पहले शुरू करेंगे तो यहाँ पर मैं आ चुकाओ desktop की उपर अब escape button का इस्तमाल मुझे आपको बताना है तो सबसे पहले escape key का इस्तमाल मैं powerpoint के अंदर बताऊंगा दूस् इसके अलावा escape का यूज होता है generally suppose आपने यहाँ पर start क्लिक किया लेकिन आपको यह window नहीं चाहिए तो आप keyboard पर escape button प्रेस कीजिए और escape button अनॉंटे डायलाव box को close करने के लिए यूज होता है जैसे आप Microsoft Word में काम कर रहे हो लेकिन अनॉंटे डायलाव box open हो रहा है या फि इसमें कुछ काम नहीं आपका तो keyboard पर escape button दबाईए तो डायलाव boxes close करने के लिए अनॉंटेड क्लिक अवाइड करने के लिए जैसे close पर अपने गलती से click कर दिया तो click करते ही वह पूछ रहा है कि यह document को save करना है क्या करना है तो मुझे इसमें कुछ नहीं करना है यह dialogue मु तो मैं escape करूंगा या फिर कोई dialogue box मुझे close करना है तो भी मैं escape करूंगा या फिर मैं keyboard की उपर control shift escape दबा दूंगा तो यहाँ पर task manager open होता है जिससे आपके computer का performance आप पता कर सकते हैं आपका CPU कितना use हो रहा है memory कितना use हो रहा है यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर बता रहे पान चुके होंगे भाई escape की का इस्तमाल क्या है right? Escape, भाई escape करना है आपको तो भाई escape की use करो, simple है अब हम बढ़ते हैं next key की तरफ function keys हम शुरू करते हैं अभी function keys में F1 से start करते हैं अगर आपने computer के उपर यहाँ पर drakely F1 प्रेस कर दिया मतला आपके computer में कुछ भी software आपन मेनू आ जाएगा इसमें आप सर्च कर सकते हैं अगर आप कोई software में जैसे Microsoft Word आपका start है और यहाँ पर F1 प्रेस करते हो तो एक help task pane open हो जाता है right side में और इसमें आप help ले सकते कि भाई आपको page setup के बारे Microsoft Word में जाना है तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं तो help menu open करने के ल Ctrl F1 तो भही यहाँ पर यह जो ribbon है वो minimize हो जाता है Ctrl F1 Ctrl F1 Ribbon minimize open right इस तरह से आप Ctrl F1 Microsoft Word Excel Powerpoint में ribbon को open or close करने के लिए या फिर minimize करने के लिए इस्तमाल कर सकते है minimize हो जाता है Ctrl F1 याद रखिए Ctrl F1 right आपके सामने जो ribbon दिख रहा है वो minimize हो रहा है वो मैं practically इस्तमाल करके दिखा रहा हूँ shortcut की note down कर लिए या फिर already मैंने PDF दे दी है don't worry about it so next shortcut की की तरफ बढ़ते अब है next shortcut की F2 तो F2 का इस्तमाल पहले मैं desktop पे दिखाना चाहूँगा इसे मैं minimize का तो यहाप एक folder complete technology नाम का जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा right so मैं क्या करता हूँ कि इस folder को select करता है या इस folder पे मैंने click किया और keyboard पे मैंने F2 button press करते ही यह folder का नाम change करने के लिए option आ चुका है मैं इसका नाम रखना चाहता हूँ learn more right so learn more मैंने नाम रख दिया जो कि हमारे एक channel का नाम है आपको पता ही होगा और मैंने बाजू में click कर दिया तो F2 से क्या होता है F2 से file का नाम आप change कर सकते फोल्डर का नाम आप change कर सकते याद रखिए rename F2 यह rename के लिए use किया चाता है अच Excel के अंदर F2 का कुछ अलग इस्तामाल है इसलिए मैं Excel यह पे start करके रखाया अगर यहाँ पर पहले से कोई नाम आपने type कर दिया जो भी नाम है आपने type कर दिया सपोज मैंने मेरा नाम type कर दिया example के लिए मैं लिख रहा हूँ okay तो अब मुझे इसे edit करना है इस नाम को तो और मुझे ओने नाम आड करना है सतिश के पहले पृया नाम आड करना है सतिश डॉले की पीच में मुझे क्या करना है मैं डैडिक नाम करना में जो भी करना है तो मैं यहाँ पर M और एप 2 बटम प्रेस करने के बाद यहाँ पर देखें करसर आ रहा है, तो एप 2 मतलब एडिट अक्टिव सेल, याद रखिए, इस सेल में कंटेंट है पहले से और एप 2 आप प्रेस करोगे, तो उसको आप एडिट करना चाहते, एडिट अक्टिव सेल, तो यहाँ पर एंड चेंज करने के लिए F2 का इस्तेमाल यहां पे एडिट एक्टिव सेल के लिए होता है और F2 का और एक इस्तेमाल जैसे वर्ड के अंदर आपनी यहां पे कुछ कंटेंड लिखे है प्रिंट निकालने के पहले आपका पेज फूल स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा है यह तो आपको पता चला कि वहीं का मिनिंग क्या होता है और किस तरह से इसका इस्तेमाल होता है अब नेक्स शॉटकर की की तरफ बढ़ेंगे जो की है फंक्शन की F3 अब फंक्शन की F3 Microsoft Word में मैं आपको दिखाना चाहूंगा F3 का directly use नहीं है लेकिन shift के साथ है यहां पे मैं इस paragraph को select कर रहा हूँ and मैं इसे zoom करता हूँ मैं यहां पे shift F3 प्रेस कर रहा हूँ कुछ changes आपको दिखाए देंगे अगर आप notice करोगे shift F3 क्या हो रहा है पूरे के पूरे पूरे alphabet जितने selected है I am talking about selected text तो यहां पे selected text में यह capital हो चुका है दिखाए दे रहा है आपको अगर मैं फिर से shift F3 करता हूँ सारे के सारे small होगे फिर से मैं shift F3 करता हूँ ध्यान से देखे कुछ changes हो रहा है पहला alphabet जो है वो capital हो रहा है sentence का V यहां पे W दिखाए दे रहा है और अगर नीचे notice करेंगे यहां यू का Y इस तरह से capital हो गया sentence का पहला alphabet capital हो चुका है फिर shift F3 सभी capital shift F3 सभी small shift F3 sentence case capital case मतलब upper case यानि कि पूरे alphabet capital हो जाएंगे और lower case इस तरह के change case यहां पर हम कर सकते की बोर के जरीए तो अगर आपने यहां पर पूरा paragraph लिग दिया और आपको पता चला कि यार सब capital में लिखना था select the paragraph press shift F3 that's it तो F3 का कमाल का इस्तमाल आपने यहां पर सीखा होगा लेकिन Excel में इसका इस्तमाल कैसे होगा मतलब shift F3 अगर मैं Excel में press करूंगा तो क्या होगा देखते हैं यहां पर कोई number type कर लिए आपने और आपको यहां पर total करनी लेकिन आपको total यहां जो भी formula यहां पर लगाना है कोई भी एक तो formula लेने के लिए आपको यहां पर insert function में जाना पड़ता है मैं focus करता हूँ यहां से आप लेते यह insert function वाला जो पर दंदीकरा नहीं यहां पर click करो फिर यहां पर insert function का diala box आता है और यहां पर formula आ जाते है आपको जो भी formula लगाना है उसके सबसे तो आपको एकसल के अंदर कुछ अलग function available करके देता है मतलब function की screen देता है right so next shortcut की की तरफ बढ़ता है वो है F4 अब F4 shortcut की हम कैसे इस्तामल करते है मैं practically यहां पर दीखाना चाहूँगा इसको हम Alt F4 करेंगे इसको हम Ctrl F4 करेंगे इसको हम Shift F4 भी करेंगे क्या बात है तीनों का combination अगर मैं Excel में यहां पे Excel में कर रहा हूँ पहले यहां फिर Word में छोपी है, मैं Ctrl F4 प्रेस करूंगा तो यहां पे वो पूछ रहे कि भाई यह close होगा document और save करना है कि आपको मुझे save करना है यह close आता है close हो रहा है right यहां पे don't save कर रहा हूँ है close, Ctrl F4 मेंने प्रेस कि याद देखिए इस फाइल का नाम है book 1 उपर देखिए अब यह book 1 जो workbook है close हो चुका है excel की फाइल को workbook बोलते हैं हम लोग तो workbook close हो चुका है यहाँ पर आपको अभी excel दिखाए दे रहा है excel software चालू है मैं control n करूंगा तो यह नया workbook आ चुका है book 2 control n से नया workbook आ गया नो इशुज मैं फिर से यहाँ पर control f4 प्रेस करता हूं यह workbook close हो रहा है excel बंद नहीं होता है याद रखिए रहा पर बस excel के अंदर का workbook close हो जाएगा पुरा excel अगर बंद करना है तो आपको alt f4 प्रेस करना है मैं alt f4 प्रेस करता हूं alt f4 पुरा पुरा exit होता है Ctrl F4 से बस उसके अंदर जितने workbook है एक एक करके close हो जाएंगे और Shift F4 से अगर मेरा यहाँ पे कुछ content है और cursor यहाँ पे है तो मैं Shift F4 यहाँ पे दबाता हूँ तो यह क्या होगा? Shift F4 तो cursor beginning में चला जाता है cursor आपका यहाँ पे था, Shift F4 दबाईए cursor ड्रेक ली उस position पे हम चले जाएंगे beginning भी यहाँ पे A1 पे चले जाएंगे Shift F4 से इस तरह से हम कर सकते है Alt, Ctrl और Shift का इस्तमाल F4 के साथ तो F4 हमने देख लिया अब next shortcut की तरफ बढ़ते है जो कि है F5 सबसे पहले तो PowerPoint में F5 का इस्तमाल आपको पता होना चाहिए दोस्तों F5 PowerPoint में होता है Slide Show के लिए मतलब यह slide मुझे present करनी है F5 यह देखे F5 फिर SK button से exit हो जाती है close हो जाती F5 Slide Show PowerPoint में इस्तमाल पता चला Windows में क्या इसका इस्तमाल है मैं सारी चीज़े मिनिमाइज कर दे तो यहाँ पर अगर मैं F5 करता हूँ तो refresh यह तो बहुत सरे लोगों को बता है right click refresh करते हम वही आप F5 बटन से refresh कर सकते अभी नए Windows में जाता है refresh का जो काम है वो कम हो गया है पहले क्या होता था कि कभी-कभी आप desktop फोल्डर बनाते है तो वो दिखाए नहीं देता था आपको refresh करने के बाद कभी-कभी वो लोड होता था इसलिए refresh की मापे दी गई है right तो F5 यह shortcut की आप यहाँ पर यूज कर सकते है अच्छा इस F5 को वर्ड में अगर आप प्रेस करते है या एक्सल में प्रेस करते है तो आपको एक गूटू option मिलता है कि भाई कौन से पेज पे आपको जाना है enter page number page number डालो उस page पे आप यह आप जा सकते है F5 बटन प्रेस करने के बाद एक्सल में आप F5 प्रेस करते है तो कौन से सेल पे आपको जाना है मुझे जाना है A5 पे A5 सेल रेफरेंस मैंने डाल दिया और मैं ऐसे OK करता हूँ तो A5 पे चला जा रहा हूँ देखिए F5 बटन प्रेस करते है गूटू का डाला बोक्स आता है और गूटू यह काफी एडवांस है एक्सल के अंदर तो बेसिकली यहाँ पे स्पेशल ओप्शन भी गूटू के अंदर और इसके लिए मैंने अल्रेडी एक्सल टूटू चैनल पे गूटू स्पेशल का एक अच्छा सा वीडियो बनाया है जो कि अगर आप एक्सपट बना चाहते है सीखना चाहते है इक्सल टूटूर चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दियए गूटू स्पेशल का वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में ने दिया है आपके लिए दोस्तो फेशल यह आपके लिए एफ यह होता है यहाँ पे रिश्टो डाउं विंडो छोटी होती है लेकिन यही शॉटकुट कि आप वर्ड में इस्तमाल कर सकते हैं वर्ड में आपको अल्ट एफ ऐ करना पड़ता है यह देखिए अगर आप अल्ट एफ़ाइ करते हो तो यह चोटा हो जाता है तो अल्ट एफ़ाइ कंट्रोल एफ़ाइ देन एफ़ाइ कैसे इस्तमाल करना है डेपिनेटल समझा होगा सारी चीज़े डीटिल में बता रहा हूँ इसलिए स्टेप बाइस टेप हर एक चीज का करते हैं लोग एफ़ाइ का इस्तमाल ही पताने लोगों को लेकिन आपको कहा गया कि एफ़ाइ प्रेस करके एकसल के अंदर में आता हूँ सपोज एपसल के अंदर बोला है कि यहां पर बहुत सारी शीट है मैं आपको एक्जामपल दिखाता हूँ और आपको बोला है कि से आप एफ़ उसक्स करोगे न यहां पर प्रेस करोगे अभी आप यहां पर आ갔ो का इसफे ख़िका धीज़युदाव फिर फ्रेया घ्र-दीज थीर फिर फ्र्रेस करोंगे जूरे की अब फ्रेस करो कि अनुद यह पर लनग ऑप सब्सक्वरपर और तो नहीं अनुद होगा देखिए पहले आप windows logo पर आ चुके हो, f6 प्रेस करो, फिर आप आगे आ चुके हो, यह देखिए, यहाँ पर आप task view में आ चुके, f6 प्रेस करो, यहाँ पर यह जो recent open applications रहते हैं, frequently open applications, recently, frequently open के लिए हमने जो applications रखे, वहाँ पर आ चुके आप, इसमें आप f6 प्रेस करके आ इसमें switch होना है, तो right arrow, left arrow आप आप सकते हैं, कुन से application में जाना है, right, तो यहाँ पर मैं f6 प्रेस करता हूँ, अभी में cursor यहाँ पर आ चुका हम, मेरा cursor, यहाँ अगर notice करोगे, मैं आपको zoom करके भी दिखा रहा हूँ, यह देखिए, और यहाँ पर मैं right arrow, left arrow प्रेस लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, और आप जान चुके होंगे, और आपको लगा होगा यार, यह कमाल की सर ने shortcut की बताई है, तो इस बात पर इस वीडियो को like तो देदो यार, फिलाल, आगे बढ़ते है, app 7 shortcut key की तरफ, अब app 7 shortcut key का इस्तमाल हम Microsoft Word के अंदर करेंगे, और वो है, spilling and grammar के लिए पहले करेंगे इसका इस्तमाल, जैसे, मैंने Microsoft Word के अंदर एक नाम लिखा है, जैसे मैंने लिखा यहाँ पर श्री वल्ली, आज कल यही famous चला है, नाम तो यही लिख देता हूं, मैं श्री वल्ली, श्री वल्ली स्पिलिंग, I don't know, श्री वल्ली मैंन यही बता रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर मुझे spelling mistake ही चाहिए तो और रेडवी वी अंडरलाइन सी यह spelling mistake word में बताता है, रेडवी अंडरलाइन यह ने आपने एक वर्ड लिख दिया computer, यहाँ पर इस ने अंडरलाइन नहीं दिया, आपने एक और वर्ड लिख दिया computer, आप यहाँ पर अंडरलाइन बता रहा है, मतलब आपने गलत वर्ड अगर लिखे तो रेडवी अंडरलाइन से वह बतानी वाला है आपको, इस तरह से, तो मैं क्या चाहता हूँ कि इसमें रेडवी अंडरलाइन हटाना चाहता है, अभी श्रीवली तो मेरा correct ही है, मुझे लगता है कि यह correct है, लेकिन यह computer इसलिए गलत बता रहा है, क्योंकि computer की dictionary में नहीं है, computer को क्या पता है, श्रीवली नाम का कोई है, श्रीवली गाना है, क्या है, computer को कुछ पता नहीं है, हमें उसे बताना पड़ेगा, तो भी हम क्या करेंगे, इसके लिए हम F7 प्रेस आपके सामने, right side में, spelling grammar नाम का एक task plane उपन हो जाता है, वर्ड के अंदर, अब यहां पर बता रहा है कि यह जो वर्ड है, श्रीवली लिखा हुआ, उससे related मेरे पास कुछ ऐसे वर्ड है, श्रीवलिक, श्रीवल्स, वो बता रहा है कि यह वर्ड हमारे पास है, इसमें से को वर्ड हमें नीची है, अगर हमें चाहिए रहेगा, तो हम यहां पर चेंच पर क्लिक करेंगे, लेकिन हमें इसमें से कोई वर्ड नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हम यहां पर इग्नोर वन्स कर देंगे, इग्नोर वन्स का मतलब है कि यह स्पेलिंग ह एड करके रोको नेक्स ताइम मैं श्रीवाली रिखोंगा तो मुझे ये स्प्लियां घ्रामर मिस्टिक नहीं दिखाना आपको कम्पिटर को हम बोल रहे है एड डिक्षनरी अड मतलब इस कम्पिटर की दिक्षनरी में एड होगा जब next time आप श्रीवाली लिखोगे तो यह आपको यह वाली underline नहीं दिखाएगा रेड़ बीवी underline बिल्कुल नहीं दिखाएगा वैसे भी underline प्रिंट में नहीं आती है बट यह ठीक है आपके लिए प्रिंट में नहीं आएगी है अब उसने यह वाला वर्ड को छोड़ दिया उसने चेक नहीं किया क्योंकि यह करेक्ट है सेकेंड वाला लेकिन कॉम्टर जो नीचे लिखा गया है वो गलत है और उसके लिए सेजेशन बता रहें कि आपको कंप्टर लिखना है कॉम्टर लिखना है या कंप्यर तीन में से कौन सा लिखना है उसको सिलेक करो और कहां पे क्लिक करो चेंज पे क्लिक करो फिलाल वही हम करेंगे चेंज पे क्लिक करेंगे कि क्या होता है, F7 में छेक कर सकते है, इस वर्ड का मीनिंग अगर हमें जानना है तो हम Shift F7 प्रेस करेंगे, F7 का और एक कॉंबिनेशन बनता है, Shift के साथ, Shift F7 से आता है, एक और टास्क पे वर्ड के अंदर थिशॉरस, यहने सिनॉमिनन्स, इसका सिमिलर वर्ड, में ज्यादा इस्तमाल होता है, Excel में आते हैं और यहां पे कुछ content मैंने type कर लिया, कोई भी content हो सकते है मैंने content या पे एक number ही type कर लेता हूँ, और इसे repeat कर देता हूँ अब यह repeat कैसे किया, मैं आगे बताऊंग, आपको आगे shortcut keys है इसके बारे में, फिलाल यह content आपको देख रहा है, यहां पे मैंने cursor रख दिया और यहां से मैं select करना चाहता हूँ, राइट साइड में तो मुझे shift और right arrow दबाना पड़ता है, shift और down arrow दबाना पड़ता है मैं एक ही key से arrow key, right arrow दबाऊंगा तो select होना चाहिए F8 आपका active हो चुका है, right side में आप जाओ, right arrow प्रेस करो बस, control shift कुछ नहीं प्रेस करो, right arrow प्रेस करो, down arrow प्रेस करो automatically उस select कर रहा है, आप arrow प्रेस करोगी आप उस selection पे cursor लॉक हो चुका है देखिए, जो 45 आपने लिका था, मतलब 45 जो आपने select किया था, D6 cell में, तो वो selection उस position पे lock हो चुका है याद रखिए, फिर से F8 प्रेस कीजिए, अब देखिए, extend selection नाम यहाँ पे जो था वो निकल गया है अब आप पे down arrow प्रेस करोगी तो आपका cursor SMO होगा, तो जिस position पे आपका cursor उसी पे lock करने के लिए, आप F8 प्रेस करोगी यहाँ पे नीचे वो आपको instruction देदेगा, status bar पे क्या status है, extend selection आपने on कर लिया है अब आप down arrow प्रेस करो, select हो गया, आपको कोई combination प्रेस करने के जुरुत नहीं, shift हो गया, अब F8 दुबारा प्रेस करोगी, selection हट जाएगा, exchange selection अब चला गया, so F8 का इस्तमाल एक यह होता है, दूसरा F8, word और Excel में, alt F8 होता है, alt F8 macros की window लाने के लिए होता है, अब यह macro ज तो आप गदा मजदूरी नहीं कर रहे हो, क्योंकि Excel का macro या Microsoft Word का macro, जो भी macro अगर आप सीख लेते हो, Excel के अंदर का, तो आप यहां पे काम बहुत fast करते है, जिहां, अगर आप Excel में macro इस्तमाल नहीं कर रहे हो, तो आप गदा मजदूरी कर रहे हो, और इसके उपर, मैंने आ काम कर रहे है, लेकिन गदा मजदूरी कर रहे है, मतलब macro का इस्तमाल हम नहीं कर रहे है, macro में काम automatic होता है, वो कैसे उस वीडियो में पता चलेगा, I'll tap it, macro की window लाने के लिए होता है, आगी की तरह बढ़ते है, F9, यह shortcut की है, हमारी next shortcut, F9 यह shortcut की Excel के अंदर, बहुत important role play करत मैं आपको एक छोटा से example दिखाना चाहूँगा, मैंने बहुत बार समझाया है, भी मेरे Excel के अलग अलग वीडियो में, यह पर मैंने एक formula लगा Excel के अंदर, और यह formula में, जो यह selection है, sales का, इसमें कौन-कौन से number आगे है, वो मुझे देखने है, तो मैं keyword पर F9 प्रेस सारी numbers उपर के दिखाए देंगे, कि इतनी सारी number है, अचाहे काम करता हूँ, यहाँ पर number अलग-लग type करता हूँ, क्योंकि वो एक ही number सब जगह पे दिखा रहा है, क्योंकि सब जगह पे वैसे भी 45 लिखा गया था, तो अब मैं यहाँ पे some formula, कोई भी formula लगाओ, उसके आने के लिए, आप इस formula में आने के लिए, तो F9 से आपको पता चलता है, कि आपने जो selection किया है, उसका क्या result है, उसमें क्या आता है, और आप एक formula को separate separate भी calculate यहाँ पे F9 के जरिए कर सकते है, यह manual calculation का role भी play करता है, जैसे मैं यहाँ पे formula step में जा रहा हूँ, और formula step में, य यहाँ पे answer तो आगया 913, अबर मैं यहाँ पे suppose एक value change कर लेता हूँ, तो यहाँ पे नीचे update नहीं हुआ है, तो मैं अगर यहाँ पे keyboard पे F9 प्रेस करूँगा, तो वो update हो जाएगा, right, manual mode पे अपने जो रखा है, उस calculation को आप F9 प्रेस करके इस तरह से update कर सकते है, manual mode का calculation यहाँ पे अपडेट हो जाते है, आप बोलते है, manual mode का क्या इस्तमाल होता है, वो तो Excel में आपको पता चल जाएगा, अगर आप Excel सीख चुके होंगे, manual mode का बहुत सारा इस्तमाल है, जब आपके 1000 फॉर्मूलाज है, और जब एक साथ हो calculate होते है, तो Excel sheet hang होने के choice रहेता है, तो manual mode लोग activate कर देते, फिलाल मैंने automatic mode दुबार activate करके रख दिया है, so app 9 बटन यहाँ पे आपको समझ में, और app 9 का control के साथ एक combination होता है, Excel को minimize करने के लिए, मैं control f9 प्रेस करूँगा, तो Excel minimize हो जाता है, control f9 यह देखिए Excel नीचे minimize है, मैं दुबार open करता हूँ, control f9 से minimize हो function में app 10 का क्या इस्तमाल है, मैं ऐसे control और shift के साथ इस्तमाल करना चाहूँगा, पहले मैं shift obtain का इस्तमाल बता होँगा, अगर मैं Excel में right click करना चाहता हो, तो मैं इसके उपर mouse से right click करता हूँ, लेकिन मुझे mouse के बेगर right click करना है, तो मैं आप shift app 10 प्रेस कीजिएगा, oh great, shift obtain यह देखे right, वही मिनुँ आ रहा है, right click का, shift obtain आप desktop पे भी प्रेस कर सकते है, मैं इसे minimize करता हूँ, और मैं आप shift obtain प्रेस करता हूँ, shift obtain, desktop पे भी right click हो रहा है, आप folder select करते हो, इसके उपर भी आप right click करना चाहते है, shift obtain, right, तो shift obtain, right click का याप एक इस्तमाल हम कर सकते right click कीज इसका, उसके अलावा, control obtain के साथ क्या होता है, अगर आपने ये excel screen open रखे और इसे restore करना है, control obtain, छोटी कर दिये, control obtain, right, maximize, हमने F5 के साथ इसका इस्तमाल देखा था, right, तभी हमने मैंने बताया था आपको कि F5 के साथ इसका इसका इस्तमाल होता है, हमें windows को छोटी करने के ल बड़ के अंदर, लेकिन वहाँ पर बड़ी नीरी होड़ीती विंडो, यहाँ पर दोनों होता है, control obtain, control obtain, control obtain, control obtain, control obtain से maximize होगी, restore maximize, restore maximize, restore maximize करने के लिए control obtain का इस्तमाल कर सकते है, right, और alt के साथ इसका combination इस तरह सरेगा, अगर आप alt obtain प्रेस करते हो, तो यहाँ पर selection pane open हो जात सकते है, hide भी कर सकते है, hide, unhide, तो यह selection pane open करने के लिए, आपको alt f10 यह button प्रेस करना होता है, यह shortcut की वियाद रखिए, word excel powerpoint में सब में use होता है, alt f10, selection pane का dial-up box यहाँ पर, यह task pane बोल सकते है, यह open हो जाता है, side में, यह देखिए selection pane, मैं आपको यह पर दिखा रहा हूँ, okay, so f10 अमने जान लिया, अब बारी है, f11 की दोस्तो, f11 होता है, full screen के लिए, आप windows explore open करो, या फिर आप कोई भी, like chrome browser open कर लो, जिसमें इस browser को आपको full screen करना है, जैसे कि यहाँ पर मेरी website आपको दिखा दे रहे है, मैं f11 प्रेस करता हूँ, यह देखिए, f11 प्रेस करते ही अब f12 का इस्तमाल हम पहले browser के अंदर देख लिए हमारा browser open है, f12 में प्रेस करता हो, तो आपको f12 में यहाँ पर मिल जाता है elements, html code, inspect करता है, html code कौन कौन से, कैसे है, यह सारी किसारी यहाँ पर आपको f12 से पता चल जाते है, अगर आप एक प्रोग्रामिंग सीख रह f12 की मदद से, browser के अंदर f12 का इस्तमाल यह होता है, excel और word के अंदर जान लेते है, excel के अंदर इस file को, already मैंने save कर चुका हूँ, suppose example लेता हूँ, मैंने यहाँ पे file open की, text formula all the file open कर ली, अब यह text formula all the file है, यह मैं क्या करना चाता हूँ, यहाँ पे, already save है, अगर मैं इसे control s करत सकते है, f12 से save as dialog box, word, excel, power point में आता है, जिससे आप file को duplicate save कर सकते है, multiple time, मैं हमेशे उसका तो, जभी मैं suppose internet से file में ने download की, वो download folder में गई है, मैं उसके copy और जगा पे save करना चाता हूँ, मैं इस पे f12 प्रिस का तो, file का नाम देता हूँ, that's it, save, और control f12, अगर मैं यहाँ प जान लिया, दोस्तो, पूरा practically इस्तमाल यहाँ पे हमने सीख लिया, अब हम आगे बढ़ रहे है, यह वाले panel पे, जो की keyboard की उपर आपको दिख रहा है, home insert वाला जो panel है, page up, page down वाला, तो उसे हम सीख लेते है, यह वीडियो तो आगे चलते रहे हैं, अब तक वीडियो पसं आप ISO Certificate के साथ को उसे सीख सकते हैं, बहुत ही कम भीज में, एक साथ मैंने सब चीज़े बता दिये, website description में जाके check out जरूर कीज़े, अगर आप अपना समय बचाना चाते हैं, नई चीज़े सीखना चाते हैं, थोड़े से पैसे invest करो, Certificate भी मिल जाएगा, तो जरूर चे प्रेस करता हूँ, तो directly वहाँ पर करसर जब beginning of the row चला जाएगा, इस तरह से, अगर मैं control home button प्रेस करूँगा, control home, तो मेरा directly A1 सेल पर करसर जाएगा, control home, यह देखे, control home, A1 पर करसर जा रहा है, जहाँ पर मेरा content start हो रहा है, home प्रेस करता हूँ, तो यहाँ अगर आप home word मे आप दिखा देता हूँ, क्योंकि सब जगह पर इस्तमल करना ना चाहिए, यहाँ पर करसर end में रखा है, इस line के ending में, यहाँ पर is line के ending में, home प्रेस करते है, इस line के starting में आप जाओगे, और अगर आप control home प्रेस करते हो, तो आप directly यहाँ पर word के page के beginning में आ जाओगे, right, so control home क्या होता है, यह देखिया, cursor, cursor पर ध्यान रखी, यहाँ पर cursor आ चुका है, so control home क्या होता है, आपको समझ में होगा, अब हम end के बारे में भी जान लेते है, वैसी, control end प्रेस करोगे, तो आप directly ending में आ जाओगे, इस paragraph के, और cursor आपका इस line पर starting में, और keyboard end button प्रेस करते keyword पर तो ending में आ जाओगे, यह देखिये, यहाँ पर धान दीजे, यह blinking लाइन जो रहा है, वो cursor है, हमारा end button प्रेस करते है, so control home, control end, यह shortcut keys आप यहाँ पर इस्तमाल कर सकते है, okay, आप control shift के साथ भी इसका इस्तमाल कर सकते है, control shift, अगर मैं प्रेस करते है, control shift और home, sorry, cursor यहाँ पर तो यह देखिये, पूरा को पूरा, यहाँ से आतक select हो गया, अगर cursor starting में रखता हू, control shift end, तो पूरा को पूरा यहाँ से यहाँ से यहाँ से content मिल रहा है, वहाँ तक उस select कर लेगा, control shift end से, right, तो control home, control shift home, control end, control shift end, कैसे इस्तमाल करना है, अपने जान लिया होगा, अब आग कर सकते यहां पर जैसे यहां पर अपनी content टाइप करने के लिए लिए आपको content ओर्राइड करना तो insert का इस्तमाल आप कर सकते जैसे मैंने लिखा यहां पर ABCD कुछ भी लिखा है और अभी मैंने करसर यहां पर स्टार्टिंग में रख दिया अब मैं ABCD को यहां पर हटाना चाहता हूँ और उसकी जगर overlap करना चाहता हूँ content को मतलब जो भी मैं टाइप करूँगा ने चार आलफवेट और ABCD हट जाना चाहिए automatic करसर मेरा स्टार्टिंग में ध्यान से देखिए मैं जूम कर रहा हूँ इसको दिखाने के लिए आपको अब यहां पर मैं क्या करूँगा insert button पहले keyboard पर प्रेस करूँगा जैसे मैं insert प्रेस करूँगा यह दिखिए कुछ highlight हो रहा है तो इस तरह से पुराने वर्ड को insert key की वाज़े से replace कर रहेगा तो insert key में क्या होता है कि आपको सब्सक्राइब बीच में से कोई word हटा कि उसकी जगओ overlap करने दूसरा word तो आप क्या करो उस insert key को दबा दो वह automatically आपको दिखाए दे रहा है क्या कर रहा है तो आपको insert का इस्तमाल तो पता चला होगा अब यहां पर हमने home end देखा हमने insert भी देखा अब हम page up, page down और delete का भी इस्तमाल देख लेते है page up, page down में क्या होगा कि इस page पे suppose आपका cursor है page up आप उपर आ जाओगे page up, page up, page up से उपर आओगे page down से आप नीचे page scrolling होगा page down से नीचे page up से उपर स्क्रोल करने के लिए इसका इस्तमाल आप कर सकते यहां पर Excel में भी page down यह देखिए page down, page down एक-एक page आप नीचे आओगे page up से उपर up and down scroll करने के लिए आप इसका quickly इस्तमाल कर सकते याद रखिए page up, page down, keyboard से आप scrolling कर सकते आप हर कोई जानता होगा लेकिन हर जगह पर यूज़नी करना है मतलब आपको इंपोर्टन पाइले डेक्स्टॉप पर आप जाकर डिलीट बटन दबा रहे हो तो यह फाइल डिलीट होने वाली यास, right तो फाइल फोलडर, content, सब कुछ डिलीट करने के लिए आप यूज़ कर सकते है यहाँ पर डिलीट की, okay तो यह पैनल में जो छे कीज होती है वो छे की छे हमने एक साथ जान ली, देख ली, समझ ली, right अब हम कुछ बड़े-बड़े कीज यहाँ पर जान लेते है अब हम next उपर उसी पैनल के उपर जो कीज दिखाए दे रही है वो है print screen, scroll lock और pause break इसका इस्तमाल जान लेते है print screen का बहुत ही interesting इस्तमाल है जैसे कि मैं यहाँ पर word में काम कर रहा हूँ और मुझे क्या करना है, suppose desktop का कोई screenshot यहाँ पर लाके रख देना है तो मैं क्या करूँगा, इसे minimize कर देता हूँ यह जो screen है, desktop पर दिखाए दे रही है यह पूरी-पूरी screen का screenshot में चाहता हू, right तो इसका screenshot करने के लिए, मैं keyboard पर print screen दबाऊंगा और उसके बाद मैं word में आऊंगा और word में यहाँ पर मैं बस paste दबा दूँगा Ctrl V, यह मैं delete कर देता हूँ Ctrl V बटन दबा दूँगा Ctrl V, जो मैंने वहाँ पर जहां पर मैंने print screen दबाया था, वो पूरा-पूरा screen print होके आ रहा है, with mouse highlighter भी और मैं चाहता हूँ, यह delete कर देता हूँ मतलब मैं चाहता हूँ, इस Excel की screen है, इसका screenshot चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर आके print screen दबाऊंगा word में आके paste करूँगा Ctrl V, वाव पूरी की पूरी screen यहाँ पर paste हो जाती है और इसका दूसरा combination है print screen का, अगर आप इसे word में नहीं लिना चाहते लेकिन आप इस screen को save करना चाहते जैसे आप यहाँ पे कुछ visit करें website अब इसे आप word में बार बार को open करके paste करेंगा, मैं इसे save करना चाहता हूँ तो मैं window और print screen दबाऊंगा window और print screen जैसे windows print screen दबाऊंगा screen थोड़ी सी blink होगी और आप जाओगे अपने windows explorer में window E प्रेस करो windows explorer में जाने के लिए window E file explorer में I mean to say file explorer आगे आपका और जहां पे आपको pictures option मिल जाता राइट windows 10 या 11 जो भी आपके पास है pictures में जाई है pictures में screenshot करके folder आपको मिल जाता है जिसमें आपको डेर सारे screenshot मिलेंगे मेरे डेर सारे screenshot यहाँ पे है तो यहाँ पे यह screenshot भी आपको दिखाए दे रहा है जो आभी हमने किया था screenshot directly save हो जाता है screenshot folder में documents के अंदर pictures के अंदर वहाँ पे है उसके लिए आपको window print screen यह वाली shortcut की दबा देनी है दबा दी काम खतम अब आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पे हम next shortcut की जानने वाले scroll lock इसका इस्तमाल मैं Excel में दिखाना चाहूंगा scroll lock का इस्तमाल जब होगा अब मैं देखिया यहाँ पे मैं down arrow प्रेस करो यह scroll हो रहा है आप arrow प्रेस करो यह scroll हो रहा है अगर मैंने यहाँ पे scroll lock दबा दिया जैसे आप scroll lock दबाओगे आपके keyboard के ऊपर अगर scroll lock के लिए already light दी रहती है बहुत सरे keyboard पे कुछ keyboard पे नहीं रहती है तो light on हो जाती है और उससे पता चलता है scroll lock एक्टिवेट हो चुका है और scroll lock फिर से बंद कीजिए आप देखे down arrow और आप arrow प्रेस कीजिए क्या हो रहा है रिजल्ट आपके सामने है जाजार डीटेल एक्स्पनेशन देनी की ज़रूद भी नहीं है प्रेक्टिकल दिखाया तो एक्स्पनेशन की क्या ज़रूद है अभी और pause break यह हमारी next shortcut की जिसका इस्तमाल बहुत सरे लोग नहीं करते है यह pause के लिए पुराने computer में ज़्यादा इस्तमाल किया जाता था अब भी है कुछ जगह पे इसका इस्तमाल तो मैं दिखाना चाहूंगा मैं यहाँ पे चालू कर रहा हूं DOS का कैसे चालू करते देखाता हूं मैं आपको यहाँ पे मैं start और R यह की विंडो को hold down कीजिए R की दवाईए याद रखिए window को hold down करके R दवाईए और यहाँ पे cmd लिखिए और enter button press कीजिए यहाँ पे आपके सामने आता है DOS window यानि cmd window अब यहाँ पे कुछ running है जैसे कि मैंने यहाँ पे कोई website का IP address डाल दिया facebook.com और उसको में ping कर रहा हूं ping करना होता है ping मतलब उसको मैं reply आ रहा है कि नी website चालू कि नी मैं check करना चाहता हूं तो यहाँ पे देखिए उसका reply आ रहा है और यह continue reply आते जाएगा continue बंदी नहीं होगा लेकिन मैं keyboard पे अगर pause button दबा दू तो यह pause हो जाएगा right इस तरह से pause हो गया stop हो जाएगा pause button दबा दू तो यह pause हो जाएगा और मैं control pause button दबा दू तो यह दुबारा इस तरह से चालू हो जाएगा control pause button आप इसे इस्तमाल कर सकते pause इस तरह से pause हो गया फिर से control pause दबाएगे आप यहाँ पे दिखाए देगा आपको यह pause इस तरह से तो याद रखिए यह एक चीज मल्टिमेडिया की नहीं है बट यह कोई running program को stop करने के लिए ज्यादा तर यूज किया जाता है प्रोग्रामिंग में भी यह फिर आपका windows जब बूट हो रहा तब या pause दबाते तो उस टाइम पे windows pause हो जाता एक जगा पे screen दिखाई देगी आपको right यहाँ पे हमने print screen scroll lock और pause break भी खतम कर दिया है अब इसमें है यहाँ पे कुछ उसी क्लिके side में आपको बड़े-बड़े keys दिखाई दे रहें जैसे backspace है या फिर enter है इनके बारे में जान लेते हैं बड़े-बड़े keys हम खतम कर लेते हैं क्योंकि यह backspace तो सबको पता रहता है यहाँ पे typing में backspace का बहुत ही important role होता है typing के अंदर backspace यूज़ करना होता है आपको okay erase content होता है और अगर आप कोई folder में हो यहाँ पे आप suppose इस folder में है आप यहाँ पे edge driver में RKC यहाँ पे मैं backspace दबाता हूँ तो आप पीछे वाले folder में चले जाओगे back याद रखिए backspace यहाँ पे भी आप दबा सकते हैं यह कहना है मुझे और आप यहाँ पे alt right arrow left arrow भी दबा सकते है आप अल्ट left arrow right arrow back पीछे जाना है पीछे जाना है रइट right right रइट तो alt left arrow याद रखिए मतल्ला आप कोई folder में अभी जाना चाते हैं सब्सक्राइब आपने d में गये और अपने कोई folder open किया यह वाला folder open किया मेरा कुछ शूट का है backspace कहाँ पर कैसे इस्तमाल करना है अब enter का भी जान लेते एंटर तो Microsoft word में paragraph change के लिए होता है मैं यहाँ से नीचे आना चाहता हूँ enter सबको पता है दूसरा है कि कोई भी dialogue box आपके सामने आता है उसमें जो भी options यहाँ पर set है अगर आप enter करते हो तो यह save हो जाएगा देखिए यह blue में highlighted आप enter प्रेस करते हो directly तो यह यह वाला option activate enter से directly activate हो जाता है save हो जाएगा file और दूसरा है कि आप word के अंदर यहाँ पे cursor आपने रखा है control enter करते हो तो page break हो जाता है याद रखिए control enter page break यह control के साथ enter का combination भी आपको पता होना चाहिए इसलिए मैंने बता दिया है ओके उमीद है आपनी यह जान लिया और आप space bar का चीज़े सर क्यों बता रहे space space देने के लिए होता है लेकिन इसका shortcut key भी है न हम Excel में अगर यह column को select करना चाहते है पुरा पुरा इसमें cursor रख दिया है जो column को select करना है उसमें cursor रख दिया और मैंने control space दबा दिया column select हो गया और मैं row select करना चाहता हूँ मैंने shift space दबा दिया shift space row selection control space column selection space का इस्तमाल जान लिया तो यह थोड़ी सी बड़ी बड़ी shortcut keys के बारे में हमने जान लिया back keys की इस्तमाल क्या होता है और कहां पे होता है देख लिए अब हम arrows keys के बारे में यहां पे जान लेते arrow keys हमारी लेकिन कोई application open है फिर यह application आपे open है तो इस तरह से देखिए Windows left left में जाएगा Windows right right में आएगा Windows left left में Windows right right में So windows left right में आप इसका इस्तमाल कर सकते है, right और left arrow का, right या पर उसका windows के साथ combination कर सकते है, windows के साथ combination अगर आप करते हो तो यह बहुत ही useful रहेगा, और left right arrow अगर excel word में shift के साथ use करते है, shift right, shift left, ऐसा selection के लिए use होता है, word में भी देखिए, shift right, shift above, shift up arrow, shift down arrow, इस तरह से shift right, left, इस त समझा होगा के आप, इसलिए इसलिए से आप को अफिछ रकर्य आपको करकेığın आपको यहाँ नेडेट, साथा कीज, हाब करके है तो अपने इसलिए बताना चाहोँगा, क्योंकि word के अंदर इसका बहुत जादा इस्तमाल होता है, जब आप कोई प्र bientôt laser रीख रहे हो तो आप आपको यहाप पर tab set करना पड़ता है, अपने 1 पे set कर लिया, अपने 3 पे set कर लिया, 4 पे set कर लिया, अब यह tab set कर लिया, यह माऊस लागि यहाँ पर क्लिक कर दूए, आप एक left alignment वाला tab आ जाता है, यहल दिख रहा है, आपको यह tab, यह tab से क्या होता है, आप जैसे keyboard पर tab बटम प्रेस करोगे, आपका 1 पे jump होगा, आप यहां पर कुछ लिखना चाहते हैं, लिख सकते हैं, जैसे आप दुबरा tab प्रेस करोगे, 3 पे jump होगा, जैसे आप tab करोगे 4 पे, enter करोगे, tab, तो यह tab से क यहां पे आप switch करने के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं, अगर आप alt-tap करते हो तो एक program से आप दूसरे program में या दूसरे explorer फाइल में वगरा जा सकते हैं, जितने भी open program हैं यहां पे आपको दिखाए दे रहे हैं, और आप किसमें भी जा सकते हैं, alt-tap करो, alt-tap करो, alt-tap करो, आपको पता चला होगा, tap के बाद caps lock नीचे दिया है, उसी के नीचे आपको दिखाए दे रहा है, caps lock, keyboard पे मैं आपको दिखा रहा हूँ साथ में, so caps lock अगर मैं प्रेस का तो light on और off होती है keyboard की उपर, और यह सभी keyboard की उपर standard format रहता है, अगर मैं इसे on रखूंगा तो यह capital type होगा, इसे में off रखूंगा, तो यह small type होगा, caps lock के बारे में जादा कुछ जानकरी मुझे नहीं देनी है, इतनी जानकरी है कि capital small लिखने के लिए इसनमाल किया जाता है, बच्चा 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 मतलब जो computer use करते हो बच्चे, okay, so अभी आग एक तरफ बढ़ते है, व shift दबा दूँगा, और left hand से a दबा दूँगा, इस तरह से मैं use कर सकता है, और right side के कोई alphabetization, major keyboard पर P type करना है, तो मैं shift left hand से बढ़ा दूगा, और right side से P दबा दूगा, तो shift से capital later आता है, जब caps lock on रहेगा, तो वो later capital में आ जाएंगे, caps lock off रहेगा, तो वो later capital में आएंगे, capital मेरा caps lock on रहेगा, तो वो later small में आएंगे, मतलब capital मेरा caps lock on ही keyboard के पर, अब मैं shift के साथ जो भी key tab करूँगा, तो small में आ जाएंगे, तो यह vice versa हो जाता है, याद रखिए, caps lock on रहेगा, तो small में आएगा, और caps lock off रहेगा, तो capital में आएगा, तो shift आप एक alphabet capital में लिखना चा combination सामने देख भी लिए, selection हो गरा के लिए, control तो पुरा combination में use होता है, control अगर करना है आपकी computer को, तो आपको control key के उपर command अच्छे से होने चाहिए, control A होता है, control B होता है, control C होता है, control D होता है, और सारी shortcut keys में बताने हो लाओ, control A to Z, don't worry, so control के साथ सारी combination हम देखेंगे, next shortcut के Windows M अगर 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 आप प्रेस करते हो, तो minimize हो जाता है, दिखिए, Windows M अगर आप प्रेस करते हो, तो कोई भी software को minimize कर सकते है, लेकिन minimize के बाद इसे maximize करने के लिए, आप mouse का इस्तमाल करना पड़ेगा, यापर लेकिन अगर आप keyboard से Windows D प्रेस करते हो, और दुबार Windows D प्र जो आपको पता होनी चीज़, shortcut key का अलग सा वीडियो है, वो आप जरूर देख लेना, description में लिंक है आपके लिए, मैंने सारी चीज़े बनाई यार, आपको बस एक साथ मैं दे रहा हो यापे, इस वीडियो के अंदर, अब मैं यहाँ पर आगे बढ़ना चाहूँगा, और वो हमने देख लिया है, तो यह keyboard की उपर दोनों तरफ यह keys ज्यादा तर दी रहे थी, ताकि आप quickly इस्तमाल कर सके, कि इनका regular और combination में ज्यादा इस्तमाल होता है दोस्तों, अब हम numeric keypad की तरफ बढ़ते हैं, उसके बाद हम alphabetic keypad की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि alphabetic में तो cursor आपका down, यह दिखे, two type करती ही, अगर मैं num lock बंद करता हूँ, मतलब number keypad use नहीं करना है, इसलिए num lock बंद किया, मैंने यह button से बंद किया, number lock की light बंद होगी, अब मैं two press करूँगा, तो down होगा, eight press करूँगा, तो cursor आप हो जाएगा, six press करूँगा, तो right में जाएगा, four press करूँगा, तो left में आएगा, तो यह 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 पर arrow जो है, वो activate हो जाएगे number की, की उपर, अगर आप ध्यान सो देखोगे, तो two, four, eight और six पे arrows दिएगे, और वो navigation के तोर पे भी आप number की को use कर सकते हैं, अगर मैं number lock use करता हूँ, तो यह पर मुझे suppose 20 divided by 5, Excel में मैं इस्तम आप mathematics calculation के लिए कर सकते हैं, निमरिक की पैड़ आप mathematics calculation के लिए भी कर सकते हैं, so यह आपको पता चला, और num lock का एक interesting combination में आपे बताना चाहूँगा, जो की आपको ज़रूर जानना चाहिए, पता होना चाहिए, अगर आपने file explorer open किया, windows E, यह आपे, और मैंने hdry, कोई भी प्रेस करके, number lock के साथ, मैं multiplication वाला sign, इस इसे बोलते हैं, वो प्रेस करूँगा, तो यह आपे देखिए, यह सब folder सारे के सारे open हो रहे है, automatic open हो रहे है, तो मैं इसे बंद कर देता हूँ, यह बहुत time लगाएगा, क्योंकि मेरे बहुत सारे folder है उसमें, तो sub folder एक साथ open करन के लिए उसका ज्यादा इस्तमाल होता है, अब हम जानेंगे alpha-numeric keys और उसके बाद हम last में लेंगे alphabetic keys, alpha-numeric keys आपके keyboard के ऊपर यहाँ पर दिखाई दे रहे है, तो सबसे पहले alpha-numeric keys में आपको tilt sign दिखाई दे रहा है, जो कि आप इस्तमाल कर सकते excel के अंदर general format लान इसको मैंने फिलाल number format में लिया, यहाँ पर देखिए number format में यह number है, उपर number है, इसको मैं general में दुबारा convert करना चाहता हूँ, तो मैं control, shift और tilt बटम प्रेस करूँगा, यह देखिए, उपर देखिए क्या आ रहा है, फोकस करता हूँ, torch लेके general, यहाँ पर यह number भी यहाँ पर control, shift और exclamatory sign, right, यहाँ पर आएगा number format, याद रखिए, अगर यह exclamatory sign आपको directly type करने हैं, तो आप keyboard के पर shift और exclamatory इस तरह से लिखोगे, shift प्रेस करके आप exclamatory sign, क्योंकि अगर आप direct press करके तो आप यहाँ पर आप 1, 2, 3, 4 आ जाएगा, अलपनी मरीक है न वो, number भी आएगे, shift add the rate, shift hash, shift dollar, इस तरह से आजाएगा, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, number format में इसे convert कर दिया, control shift और exclamatory से, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वही, इसे number format में नहीं, मैं इसको time format में देखना चाहता हूँ, तो control shift add the rate, यह time format में आ गया, यह देखे time format यहाँ पर time में द प्रेस करो, control shift के साथ, okay, control shift dollar अगर में प्रेस करता हूँ, तो यहाँ पर dollar में आ जाएगा, control shift percentage अगर में प्रेस करता हूँ, तो यह percentage format में एगा, excel में इन shortcut की इसका बहुत ही जादा इस्तमाल है, क्योंकि आपको number format quickly change करना है, तो आप control shift के साथ, exclamatory add the rate, hash dollar percentage, यह प्रेस कर sign है, और यह थोड़ा सा बोलने के लिए difficult है, but you can try it, control shift 6 प्रेस करती ही, यहाँ पर, control shift exponentiation sign प्रेस करती ही, यहाँ पर convert to scientific format में, यह convert हो जाता है, यह scientific format होता है, यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है, तो यह format अलग-अलग convert करने के लिए आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते control shift के साथ, okay, उसके बाद यहाँ पर end sign दिया गया है, यह shift और end प्रेस करती है, यहाँ पर control shift और end का कोई यहाँ पर shortcut की नहीं बनता है, end के साथ basically मैंने चेक किया, बद कोई shortcut की नहीं बनता है, but end का इस्तमाल यहाँ पर देर सारी जगा पर होता है, अगर आपको कोई content यहा आपको को जोईन करना है, तो आप इसका यहाँ पर इस्तमाल कर सकते है, जैसे मुझे यहाँ पर लिखना है rupees, तो मैं inverted को में rupees लिखूंगा excel के अंदर, और फिर end करके मैं यहाँ पर इस तरह से value जोईन कर दूँगा, तो आप यहाँ पर देख सकते है, इसका result क्या आ रहा ह इसका कभी इस्तमाल भी नहीं किया है, अगर आपको पता है, control के साथ, shift के साथ, इसका कोई combination कोई software में होता है, तो आप जरूर मुझे बताईए, right, उसके बाद आता है next, control, shift, asterisk, उसका भी यहाँ पर कोई shortcut की नहीं बना है, asterisk यह shortcut keys मैंने पहले भी बताई, number और asterisk control, shift के साथ, कोई combination यहाँ नहीं बनता है, याद रखिये दूस्तों, उसके बाद आता है, यहाँ पर control or open bracket, जिससे की हम rows को hide करेंगे, open bracket यहाँ पर जो दिख रहा है, इससे में control के साथ, प्रेस करूंगा, तो वो row hide हो जाएगा, यदि कि 28 number row hide हो गया, right, याद रखिये, simple है यहाँ पर, मैं, यहाँ पर suppose कई भी करसर रख देता हूँ, यह 31 का है, तो control open bracket में रख देता हूँ, यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ, तो यह rows को hide कर देता है, अच्छा मुझा rows को unhide करना है, तो control shift open bracket में दब होगा, control open bracket hide rows, control shift open bracket show rows, यह shortcut कि आप यहाँ पर इस्तमाल कर सक यहाँ रखते open bracket, control shift के साथ और control के साथ इस्तमाल होता है, याद रखिए, control के साथ करेंगे, तो hide होगा, control shift के साथ करेंगे, तो show हो जाएगा, अच्छा control close bracket में प्रेस करता हूँ, तो column hide हो जाता है, e column hide हो गया, e column यहाँ पर गाइब, hide हो गया, लेकिन यहाँ पर मुझे फिर से show करना है, तो control z button प्रेस करना पड़ता है, undo, यहाँ पर show करने के लिए control shift close bracket नहीं है, याद रखिए, control open bracket से column hide होगा, sorry, control close bracket से, column hide होगा, control shift close से, यहाँ पर show नहीं होता है, इसलिए control z में करता हो, undo कर देता हो, right, hide column सामने देखा, control close bracket, close bracket जो की, यहाँ पर alphanimory keys मे आपको देखाया देता है, right, उसके बाद, next shortcut की है, control minus, जो की यहाँ पर यहाँ रोज है, मुझे डिलीट करने, suppose मुझे यहाँ पर यह सारे के सारे रोज डिलीट कर देने है, तो मुझे इसे select किया, control minus, पूरे के पूरे रोज डिलीट होगा, अगर मुझे column delete करने है, तो मै आपको अल्पनिमरी कीज है, control shift के साथ दबाना पड़ेगा, याद रखिए, control minus, डिलीट प्रेस करेंगे, control shift प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप control और डिलीट प्लस बटम प्रेस को गया, निमरीक वाला, control प्लस में ने अगर number pad में से use किया, number pad में से, तो डिलीट ह रहा हूँ, alt is equal to, मतलब वही की, लेकिन alt के साथ, alt is equal to, अभी मैं बोलूँगा इसे, क्योंकि मैंने shift नहीं यूज किया, मैं जब shift यूज करता हूँ, तो alt is equal to, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, इसमें, क्योंकि प्लस और is equal to, यह दोनों भी स्कीमे आ रहे है, तो alt is equal to, मैं के लिए, यहाँ पर alt is equal to, ड्रेक लिए, वह सम का फॉर्मूला था है, इंटर बटम पर इसकी काम हो जाएगा, तो हमने जान लिया, प्लस माइनस, कैसे यूज करना है, डेफिनिटली हमने देख लिया है, यह आलपनी मरी कीज, लेकिन इसी के साथ नीचे आपको कुछ ब्र पॉर्ग्स square bracket, यह फम्न चाहता हूँ, तो मैं शॉर्ट चॉर्ट कर सकता हूँ, ति एंटरोली प्रेकिट, डिक्रीज फॉर्टर ओर इंक्रीज करना है, कैंट्र अगरेख करना है csakने कहने है, प्रेज करना होाइब कॉर्ण स्ट्रोरी प्रेकिट, इसले क्योंकि कि upward best म् तो यह पर एक Ctrl Open Square Bracket सी ही, देखिए, Open Square Bracket, Close Square Bracket, Open सी यह छोटा होते जाएगा, Decrease Font और Close सी यह बढ़ते जाएगा, So, Open और Close दोनों भी Square Bracket के बारे में, आमने जान लिया, उसके बाद यहां पे आगे जो shortcut की उसी के बाजु में है, वो है back slash की shortcut की और pipe की shortcut की, Pipe हम Shift वड़म प्रेस करके देंगे और back slash direct type होगा, without shift, back slash ज्यादा तर कोई folder आप network में रखे है, तो उसको access करने के लिए हम use करते, जैसे यहां पे मैं network में folder रख चुका हूँ, तो run command में मैं यहां पे back slash दे दूँगा दो बार, और फिर फोल्डर का या पिर जो network computer उसका नाम लिखूँगा तो यह उस computer का folder access कर लेगा network में से, तो यह उस time पे use होता है, बहुत सारी जगह पे इसका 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 जाल करते है, backslage कर, right, या पिर कम बता की तो इसके लिए नहीं है, लेकिन मैं ने और आपका,इसका इसका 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 दिजगा हो और आज की जो date है recording की वह आ जाएगी control shift और यह वाला बटन फिर से colon में दबाऊगा, control shift और colon बोला जाएगा और control semicolon यहां पर बोला जाएगा इस तरह से याद रखिए, control shift और colon इसे बोला जाएगा, insert current time, control colon, या control semicolon हम बोल सकते इसको control semicolon insert date याद रखे control के साथ वही कीज आप दबाऊगे तो insert date हो जाएगी current date हो जाएगी current date current timing के लिए आमने यह shortcut की इस्तमाल कर लिए है तो उसके बाद उसी के right side में एक और की दिखाएजिए कि जो की आपको inverted commas देती है excel में आप inverted commas यूज कर सकते अलगलग formula में या फिर अगर आप excel में ये single inverted type करते हैं मतलब shift नहीं प्रेस करते डारिकल अपने टाइप किया तो कोई भी number को आप इसे text format में convert कर सकते ये देखिए कोई भी number को आप यहापे text format में convert करने के लिए पहले single inverted comma ये single inverted comma या पे use कर सकते है so single inverted तो हमने जान लिया double inverted तो shift के साथ हम प्रेस कर सकते है इसका कोई shortcut की तो यहापे नहीं बन रहा है लेकिन इसका यहाँ पे इस्तमाल कर सकते है excel में अलगलग formula में और word में तो पता है आपको inverted comma कोई चीज inverted comma में लिखने के लिए आप इस्तमाल कर सकते है उसके बाद आता यहाँ पे इस तरह से होगा less than यहाँ पे इस तरह से होगा control shift greater than बढ़ते जाएगा font size control shift less than size कम होती जाएगी और इसका इस्तमाल आप excel वगरा में यूज कर सकते है अलगलग formula में greater than value दिखाने के लिए less than value दिखाने के लिए excel में जाता है इसका use होता है mathematics sign symbol बोल सकते अब इ flash symbol लेने के लिए इसका इस्तमाल होता है तो हमने लगबग अब जितनी भी keys होती है keyboard के पर वो देख लिए बस A to Z यह keys तो आपको बताने की जरूरत नहीं ABCD हम type करते लेकिन इनका combination में जरूर बताना चाहूंगा यहाँ इसी वीडियो में control A से लेकर control Z तक जो shortcut keys होती है वो select all के लिए work के अंदर ही नहीं आप Excel के अंदर PowerPoint के अंदर कई पे भी हो आप Windows Explorer पे भी हो यहाँ पे हो desktop पे हो आप control A button प्रेस करो पूरे पूरे फाइल्स एक साथ select होके आप delete कर सकते है जो भी करना कर सकते है आप उन files के साथ control A select all right control B यह जो text selected है control B से यह bold हो जाएगा यहा थोड़ा सा हट्टकटा होता है जाड़ा हो जाता है दिखाए देरे आपको तो यह सारा के सारा बॉल्ड नहीं करना है सपोज आपको कोई word पहलेट करना है लोगों को दिखाने इस word पे जारा थोड़ा सा ध्यान लेकियान है उनका तो आप इसे बोल्ड कर सकते है आपने अ Ctrl-C याद रखे, Ctrl-C copy, मैं keyboard पे Ctrl-C प्रेस करूँगा, copy होगा, Ctrl-V जब प्रेस करूँगा, तो ही ये paste होगा, यानि उसका repeated copy आएगा, जो आपने copy किया होगा text है, वो जाता कहाँ पे फिर, Ctrl-C करने के बाद, वो आता है clipboard के अंदर, clipboard में आ जाता है, जितनी भी text crop select करोगे, Ctrl-C से clipboard में आ जाता है, right, so Ctrl-C copy होता है, Ctrl-V से paste होता है, Ctrl-D से क्या होगा, Ctrl-D से duplicate होगा, लेकिन एक मिनिट रुखो, अगर आप word में directly Ctrl-D प्रेस करते हो, तो ये font dial-up box लेगा, ये duplicate नहीं करेगा, क्योंकि उसको duplicate लेगा, कुछ मिला ही नहीं है, आपको कुछ लेना पड़ेगा, अगर आपने कोई shape draw किया है, कोई picture लिया, कोई photo, मतलब picture photo लिया, जो भी लिया आपने, उसको आप select करके, Ctrl-D प्रेस का होते हो, तो duplicate, क्या बात है, Ctrl-D duplicate, word, Excel, PowerPoint में, चीज़े duplicate करने के लिए, इसका इस्तमाल करते है, even PowerPoint में, PowerPoint मेरा open ही है, तो इस last slide को select करके, मैं Ctrl-D प्रेस करता हो, तो यहां पर आपको duplicate लिए, Ctrl-D, उसी slide का duplicate, तो PowerPoint में slide duplicate करने के लिए, या फिर images, या फिर charts, जिसको भी duplicate करना है, Ctrl-D, Excel में Ctrl-D का का अच्छा इस्तमाल होता है, यहां पर content है, यह, suppose example ले लो, यहां पर content लिखा गया है, और इसी content को मुझे repeat करना है, Ctrl-D, क्या बात है, right, आ गया, आप formula भी repeat कर सकते है, suppose आपके वास कोई formula यहां पर type किया हुआ है, आपने suppose this cell, कुछ भी कर लिया, ऐसा आपने formula कर लिया, और यहां से लेकर यह जो formula दिया है न, उपर का वही नीचा आना चाहिए Ctrl-D, यह देखे, formula, वही formula, Ctrl-D से आ जाता है, so Ctrl-D आपको पता चला, Excel में क्या होता है, fill down इसे बुला जाता है, same formula, fill down हो जाएगा, okay, that's it, Ctrl-D duplicate तो हमने देख लिया, Ctrl-E flash fill Excel में इस्तमाल होता है, अगर आपने नहीं किया, तो इसका इस्तमाल Excel में जरूर कीजिए, काफी interesting है, और इसके 11 magic का एक वीडियो में ने बनाया अलग-अलग flash field से, एक magic में आपको दिखाना चाहूँगा, कि वह Excel में यहाँ पे आपने एक text लिखा है, जो कि यहाँ पे suppose नाम ही लिख देता हूँ, मैं और मैंने नाम लिखा है, 37 डवले, लेकिन small में लिख दिया, small में लिख दिया, 2-3 नाम लिख देता हूँ, मैं फट Ctrl E बटन दबा दो, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, आपको यह proper case में चाहिए, आप इस तरह से small में, proper case मतलब S capital लिखना है आपको, और D capital लिखना है, तो इस तरह से properly लिखो आप उसे, Ctrl E बटन, जैसे आप लिखोगे उसी format में सारे नाम आ जाएगे, आपको सतीश आपको धवले अलग चाहिए, धवले, हम बोल सकते हैं उसको, तो यहाँ पर मैं धवले लिख देता हूँ, और Ctrl E दबा देता हूँ, ऐसे बहुत सारी चीज़े होती है, Ctrl E से, यह Flash फिल होता है, Excel में, और Word में होता है, Ctrl E से, Center Alignment, यानि कि यहाँ पर मैंने लिख दिया, एक जानते हैं, यहाँ पर कुछ चीज ढूननी है, मुझे बहुत बड़ा paragraph पर, और मुझे किसी का नाम ढूनना है, कुछ भी ढूनना है, तो मैं Ctrl E button दबाऊंगा, यहाँ पर बोल रहा है कि क्या ढूनना चाहते हैं, मैं ढूनना चाहता हूँ, यहाँ पर smart word कहा है, तो यहाँ पर फाइंड करना है word, तो फाइंड के लिए आप Ctrl F दबा सकते हैं, और word को replace करना है, तो आप Ctrl H दबा सकते हैं, जैसे यहाँ पर सपोज बहुत बार लिखा गया है, मैं कोई भी नाम लिख देता हूँ, सपोज अनिल is good boy, ऐसा में एक sentence लिख देता हूँ, और मुझे इसमे जितनी भी अनिल लिखा है, उसको सब जगह पे अनिल को change करना है, राइट, अनिल is good boy, मैंने लिखा है, अनिल को change करके सूनी लिख देना है, कुछ भी लिखना है, तो मैं Ctrl H प्रेस करूँगा, Ctrl H, replace, याद रखिए, मैं find के साथ replace तुरंद बता रहा हूँ, क्योंकि एप के अनिल लिखा है, या फिर good, यहाँ पर जो good लिखा है, उसको मैंने कर दिया bad, right, और replace all कर दिया, यहाँ पर देखिए, good की जगह bad, replace, all done we made for replacement, एक साथ सारे की word bad होगे, मतलब good के bad होगे, और boy की जगह, अगर आप girl लिखना जादे तो find out में आप boy लिखोगे, और replace with में classic देखोगे, अनिल इस bad girl, मैंने कह रहा हूँ, computer कह रहा हूँ, अगर अनिल किसी का नाम है, तो sorry वही या, okay, तो यहाँ पर यह जो है, अमिर खान ने 3D8 में यूज़ किया, अगर आपने वो movie ध्यान से देखा है, तो उस time पर pause करो, जहाँ पर अमिर खान भी देख रहा हो क Ctrl H आप भी इस्तमाल कर सकते है, आप बहुत सरी जगप इसका इस्तमाल करते है, जैसे आप पुराना agreement बदलना चाहते है, वहाँ पर year बदलना चाहते है, उसमें जितने भी year डिया है, 2021 है, तो 2000 उसको 22 करना चाहते है, तो आप definitely कर सकते है, Ctrl H ये एक shortcut की से जिससे बहुत बारे में जानते है, Ctrl G गूटू और F5 से भी गूटू होता है, यह मैंने आपको बता है, F5 अगर आप प्रेस करते हैं, तो गूटू आता है, Ctrl G से भी गूटू आता है, गूटू से हम कोई भी पेज पर जम कर सकते है, आप पेज नमबर डालो, एंटर करो, पेज नमबर है तो वो आ जाएगा, गूटू, Ctrl G, गूटू, Excel में भी गूटू होता है, Word में भी गूटू होता है, PowerPoint में भी गूटू होता है, गूटू, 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 जहाँ पर जाना जाओ, ओके, उसके बाद आता है, Ctrl I, इसको आप Italic करना चाहते है, Ctrl I, Word को थोड़ा सा तील क कर रहा है, Italic, right, Ctrl I, Ctrl I, Ctrl I, Ctrl I, Ctrl I, Italic, Word के अंदर, Ctrl J, Justify alignment, याने याप पर परेग्राफ अगर आप देखोगे, तो left में align है, right में नहीं, तो इस paragraph को मैं पूरा select करता हूँ, Ctrl J करता हूँ, देखिए, आप देखिए, left side में भी देखिए, Ctrl J, right side में भी देखिए, left side में भी यहाँ पर मैं चाता हूँ, कोई file में link करूँ, कोई website में link करूँ, तो यहाँ पर मैं जैसे click करूँ, वो file पर मैं चला जाओ, मेरी important file है, उस पर मैं चला जाओ, तो मैंने file का नाम link दिया, यहाँ पर जो भी है, Ctrl K बटन प्रेस कर दिया, और उस file को यहाँ से select कर ले, जो भ से open हो गया, right, तो यह आपको definitely समझाओ, Ctrl K, Ctrl K मतलब hyperlink देना, word में भी कर सकते, Excel में, उसके बाद word के अंदर, अगर आपने किसी text को center में ले चुके है, आप यहाँ पर देखिए, इसे left में लेना है, Ctrl L, Ctrl E, Center, Ctrl L, Left, अब रहे गया Ctrl R, वो है, right, right में लेना है, तो Ctrl L, Left, Ctrl E, Center, याद रखिए, alignment के लिए Ctrl L, Ctrl E, Ctrl R, और Ctrl J, यह alignment के लिए यूज होते हैं, और यह चारों भी मैंने बता दे एक साथ, Ctrl M के बारे में जान लेते हैं, अगर इस paragraph को मुझे थोड़ा सा आगे लेना है, indent लेना है, इसका, indent बढ़ाना है, तो Ctrl M, Select करो, Ctrl M, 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 Intent, यहाँ पर अगर आप स्केल में देख सकते हैं, indent यह बढ़ रहा है, यह indent होता है, और अगर आप Ctrl Shift and Press करते हैं, यह पीछे चला जाता है, अब दिखिए, यह indent क्या होता है, या फिर यह सारी चीजे जो होती है, Microsoft Word में, से स्केल सेटप कैसे करते हैं, पेज लिएउट सेटप, प्रिंट लेटर कैसे लिखते है, अगर यह सारी चीजे आपको जाननी है, तो मैंने प्रोपेशनली कोर्स डिजाइन किया, Microsoft Word का, या फिर Excel को भी डीटेल में सीखना जाते है, तो उसका भी प्रोपेशनल कोर्स है, इन सभी चीजों का मेरा कूर्स रेडी है, आपको सारे कोर्से यहा आपको जो भी मैं पड़ा रहा हो समझ में आ रहा है, आपको इंट्रेस्स क्रेट हो रहा है कुछ नहां सीखने में आउनलाइन, तो भई, इंट्रेस्स को तुरंत यह कर लो, मतलब, अंगेज कर लो अपने आपको, इन कोर्से में, जाके इन्रॉल कोर्लो, बहुती कम फीज में आपे कॉर्से अवैलेबल है, घर बैटे-बैटे, ऑनलाइन कॉर्से आप सीख सकते हैं, एंड वी आर प्रोवेडिंग वाट्सप सपोर्ट, कि आपको कोई डाउट है, इस कोर्से को हरीदने से रेटेट, तो यू कैन कॉल आस, यू कैन वाट्सप उस, तो फिलाल तो मैंने आपको बताया, एक्सपर्ट बनना है, तो वो करो, जो करना चाहिए, यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्ट करकी की तरफ हम बढ़ेंगे, वो है कंट्रोल एन नया डॉक्यमेंट, बहुत सिंपल है, कंट्रोल एन न्यू डॉक्यमेंट, इसे क्लोज करना है, मुझे इस फाइल से भी ओपन होता है, यह मैंने आपको बताया था, कंट्रोल ओ उपन, कंट्रोल पी प्रिंट करना है, फाइल को तो यह प्रिंट प्रियू मोड आ जाता है, कंट्रोल पी से, और यह कंट्रोल एप्टू से भी आता है, यह भी मैंने बताया था, कंट्रोल एप्टू और Ctrl-P, Print, याद रखिए, सारे shortcut कीज बता रहा हूँ, Ctrl-Shift-Q, यह एक shortcut की है, जिससे आप क्या कर सकते है, इस paragraph को symbol में convert कर सकते है, मतलब Ctrl-Q का shortcut की है नहीं है, क्यों नहीं है, I don't know, I mean to say, but Ctrl-Shift-Q है, that is, I know, तो यहापे मैं आपको बताना चाहूंगा, Ctrl-Shift-Q, प्रेस करके, यह पुरा-पुरा है ना, symbol में convert हो जाता है, यह देखिए, symbol में, अब इसका ज्यादा कुछ यूज नहीं है, बट Ctrl-Shift-Q, एक shortcut की है, आप Ctrl-Q की क्यों नहीं है, वह आप पता कर लो, और मिली तो आप मुझे, डिस्क्रिप्शन में, नहीं, comment में लिख दो, ओके, सो comment में, वह shortcut keys लिख देना, मिली तो, Ctrl-R, आगे जो है, PQ-R, Ctrl-R, right element, यह मैंने पहले ही बता था, Ctrl-S, save, file को save करना है, Ctrl-S, right, इस file को save करना है, save कर दो, जो भी नाम देना है, दे सकते हैं, अगर आपने file बना है, तो आपको save करना जूरु है, Ctrl-S करते हैं, save का dialogue box आता है, और save button क्लिक करते हैं, यह file आप save कर सकते हैं, यह basically आपको एक dialogue box में नाम भी पूछा जाएगा, सब कुछ है, अब यह मेरा directly online connected है, इसलिए, यह आपके मुझे, इस तरह का dialogue बता रहा है, लेकिन आपके computer में Ctrl-S प्रेस करने के बद, कुछ इस तरह से dialogue box आ जाएगा, मेरा actually, डिरेक्ली यह save हो रहा है, मेरे account पे Microsoft पे, लेकिन आप Ctrl-S प्रेस करते हैं, आपके पास इस तरह से dialogue box आता है, जब आपका login रहेगा तो, so Ctrl-S save दिया हमने, उसके बाद Ctrl-T आता है, Ctrl-T, वर्ड में तो बहुत कम यूज़ जाता है, Ctrl-T अगर मैं यहाँ पे प्रेस का तो इसको, तो यह यहाँ पे इस तरह से indent नहीं होता है, लेकिन यह tap position थोड़ी से change करता है, लेकिन Excel में, अगर कोई table है, आपके पास यह data है, इसको table में convert करना है, तो आप Ctrl-T का इस्तमाल कर सकते है, Ctrl-T यह table में convert हो रहा है, और इसके बहुत सारे इस्तमाल होते है, table से data automatic calculate होता है, automatic formula apply होता है, बहुत सारे चीज़े होती है, query भी बनाए जाती table से, जो कि मेरे Excel कोर्स में, मैंने detail में explain की है, so Ctrl-T insert table in Excel, format आता है, रेडिमेट formatted table मिल जाता है, Ctrl-T range से लेक करके, उसके बाद कुछ ही shortcut की जबाकि है दोस्तो, और वीडियो आप तक देख रहे हो, तो you will be definitely smart, और आप बहुत smart बन चुकिया अभी keyboard में, क्योंकि आपने इतना बड़ा वीडियो देख लिया, और मानना पड़ेगा, और online भी आपने इतना बड़ा वीडियो देख लिया, क्योंकि लोग movie देखने के लिए 3-3 गंटा वेश करते हैं, लोग है, लेकिन आप उन में से नहीं हो, आप पड़ाई के लिए इतना टाइम दे रहे हो, आप यूटिलाइज करें अपने आपको, definitely आप लाइब में कुछ ना कुछ बनोगे, successful बनोगे, ये मेरा कहना है, फिलाल आगे बढ़ते है, control you, underline, underline आता है, control you, underline, हट जाएगा, underline, अगर आप देना चाहते है, underline, तो दे दीजे, अगर आप नहीं लाइन मारना चाहते है, line मारने से मेरा मतलब है, underline, underline वाली बात करो, line मारने का गलत मिनिंग मतले न, Hindi में बहुत सारे मिनिंग होते हैं भई, समझा आपको उसके बाद आता है ctrl w close तो मैं यहाँ पे ctrl w press करता हूँ यह document close do you want to save it I don't want to save it इसमें कोई इतनी important बात नहीं रखी मैंने आने लिए इस bad girl वाली important बात नहीं है मैं इसे close करना जाता हूँ so ctrl w close के लिए पूछा जाएगा आपको और save करना है तो save कर सकते हैं यहाँ पर उसके बाद मैंने अगेन paragraph ले लिया और यहाँ पर यह जो content इसे cut कर लिया तो magazine में नहीं रहेगा आपके पास आ जाएगा cut paste हो गया right इस तरह से लेकिन अगर आपने उसे xerox ले लिया तो वह copy paste हो गया right cut paste और copy paste में यह फरक है अपने कैसे से cut कर लिया cut paste अपने xerox बना लिया copy paste सो यहाँ पे cut paste और copy paste definitely समझाओगा cut करने बाद paste करना जरूरी है copy करने के बाद भी paste करना जरूरी है तभी तो उसका result पता चलेगा और अब final 2 shortcut की तरफ बढ़ेंगे जो कि सब की फेवराइट होती है क्योंकि life में अपनी गलतिया माप नहीं होती है लेकिन computer में अपनी गलतिया माप होती है इसलिए life में गलतिया कम करो या करो ही मत यार सोच समझ के करो जो भी करना है तो life में undo नहीं होता है life में कोई भी undo जाने की क्या होता है एक step back अगर अपनी computer में गलतिया डेटा डिलीट कर दिया और आप कोई डेटा बहुत ही important था आप control-z बटन प्रेस करो आज जाएगा क्योंकि यहाँ पर word में excel में powerpoint में सब जगा पे control-z यानिके undo right one step backward undo आप जितना भी दे किया मैंने suppose यह आपे bold किया जो चीज़े की थे ना वो सारी चीज़े आप अंडू हो जाएगी और undo के बाद पांडू आता है I'm sorry पांडू नहीं आता रीडू आता है control-y okay control-y यानि कि जो अपनी चीज़े अंडू की थी उसे दुबारा one step forward control-y प्रेस करके आप ले सकते so control-z and control-y फेवरेट कीज सब क सब जो भी computer में काम करते क्योंकि उन्हें अपनी गलतियों को माप करने का chance मिलता है बतलब undo कर सकते अपनी जो भी गलती हो गई उसे तो दोस्तों keyboard की उपर जो कीज होती उसकी जानकरी तो हमने ले लिए है अब जानते कि वह यह keyboard की उपर जो alphabatic keys होती है वह alphabatic order में क्य रहा जाता है जी हाँ हम हरो जो keyboard यूज करते है अपने mobile phone से और computer में वह quality keyboard होता है और यह quality keyboard का invention किस्टोपर शोल्स ने 1868 में किया था लगबग आज से 1500 साल पहले दोस्तों और इस quality layout में कुछ तो बात होगी जो आज तक हम use करते आ रहे हैं श्रवात में computer का keyboard नहीं हुआ कर गया था जैसे की ABCD और यह जो टाइप राइटर थे वो एक puppet mechanical device थे उनमें बहुत सारे mechanical linkages का इस्तमाल किया जाता था और type करते समय English language में कुछ words ऐसे हैं जो commonly एक साथ आते हैं alphabetical order keypad पे ऐसे alphabet अजो बाजो में ही place किये थे जिनका इस्तमाल English language में एक साथ और बार बार होता है high speed में type करते समय जब ऐसे alphabet एक साथ type होते थे तब typewriter जाम होता था दोस्तों ये problem को solve करने के लिए Christopher Scholes ने inward को दूर दूर कर दिया और quality नाम का pattern design कर लिया और ये combination इतना famous हुआ कि बाकी सारी typewriter company ने इसे accept कर लिया और इसी सब से आगे के सभी typewriter अपने बनाने लगे और ये असल में तो typewriter का problem solve करने के लिए बनाया गया था लेकिन ये इतना पे मस हो गया कि आगे चल कर computer के keyboard में भी यही pattern को continue कर लिया गया तो दोस्तों ये थी keyboard keys के बारे में detail जानकारी और कुछ जानकारी आपको चेए तो comment section में लिखिए मैं उसके बारे में detail और जानकारी आपको दूँगा comment में reply दूँगा या वीडियो बनाऊंगा उसकी पर don't worry और साथी में ये था part 3, part 4 में मिलते कुछ और interesting topic के साथ next Monday 5 PM याद रखिए every Monday 5 PM हम वीडियो upload करते हैं नहीं पता है तो याद दिला देता हो चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक करो और शेयर आपने अलड़ी किया होगा खुद का कयाल रखो सीखते रहो लोगों को सिखाते रहो बाई बाई